हेलो फ्रेंस हलूँ जो की बहुत ही टेस्टी बनता है देखिए मैंने म५मग्दाल काथ्ma दाल लिया था एक कट्टोरा उसको मैंने 2-3 घंटे भिगो पेस्ट तयार कर लें देखिये मैंने फाइन पेस्ट तयार कर लिया है भील्कुल फॉंट यह आज जाल दिया है। देखिए हमारा कड़ाई में घी घरम हो गया है मैंने चार चमच घी लिया था इसमें डाल दी चार चमच बेसन अब इसको हम थोड़ी दिर वूनेंगे इससे हमारा मूंग दाल का हलवा बिल्कुल दाने-दार वनेगा बेसन हम हल्का सभून लेगे फिर इसमें मैं डालूँगी चार चमच सूजी देखिए अब इसको भी कुछ देर हम भूनेंगे अच्छी तरीके से देखिए हमारा मुंग बेशन और सूजी भून चुका है इसके बाद देखिए हमारा भून के गया तयार अब इसमें मैं डालूँगा मुंग दाल का पीश्ट जो मैंने तयार करा था इसको डाल कर हम कुछ दिर भूनेंगे जब तक हमारा मुंग दाल का कच्छा पंदूर ना हो जाए तक हम इसको भूनेंगे अगर आप चाहे तो इसमें फ्रूट कलर भी डाल सकते हैं और केसर को भी आप डाल सकते हैं जिससे इसका कलर चींज हो जाएगा लेकिन मैं कुछ नहीं डाली बिल्कुल सिम्पल सधारन सवानाई हूं देखिए हमारा मुंग दाल बिल्कुल दानेदार हो गया है मुंग दाल का हलवा चासनी त्यार करें मैंने कुट्रा में पानी लिया है इसमें मैं डालूगी दो कुट्रा चीनी आप एक कुट्रा रख लें जिससे आप अराम से नाप के काम कर सकती हैं अब इसको हम अच्छी तरीके से घुमिक्स कर लेंगे और हमारा मुंग डाल भून चुका है देखिए कितना अच्छा लग रहा है कि इसका कच्चा पंदूर हो गया है अब देखिए मैंने तीन इलाइची भी डाला अगर आपको पस इलाइची का पॉडर हो तो इलाइची का पॉडर यूज करें अब इसको हम डालेंगे मौंग डाल के हलुए में देखिए मरभून गया है अब इसमें हम डालेंगे डाल के अच्छी तरीके से मिक्स करूंगी कुछ दिर हमारा इसी में अब पकाऊंगी जिससे हलका सभी कच्छा पन हो वो इसमें पक जाए अब इसमें धेर सारा हम डालेंगे काजू किसमिस आप इसमें चाहें तो बहुत कुछ युणा ड्राइ फूट डाल सकती है मैंने सब काजूअ किसमिस यूज करा है देखिया मारा मिक्स हो गया है अब्यवंत देखिया महरा मूंगदाल का हल्वा बनने पन्धैन हो झाल झाल